इसे ही लेगे जाए जाए जाएगा जाएगा और नीरच जी जो आदिल पे आरोप लगाई है राकी साउत ने उसके बाद मेरे क्लाइन को आखी के घर से उठाया गया जिस टाइम पर लड़का अपना कपड़ा लेने गया था उसके बाद फिर वो यहां पे आने के बाद पुलिस ने उससे सक्षिन 41 का नोटी स्टेशन में सर्फ किया उसके बाद मेरे क्लाइन का डिटेल स्टेट्मेंट रिकॉर्ड वगा जिसमें मेरे क्लाइन ने सारी चीजे क्लीर करें कि पैसे का लेन दिन कैसे क्या हुआ था क्या नहीं उल्टा है मेरे बहुत ही यूज अमांट लगा हुआ है मैंने खर्च किये जैसे ही पता चला है क्लाइन को कि यह सारी चीजे क्लेरिफाई हो चुकी है पुलिस स्टेशन में और उनको लगा है कि मेरा क्लाइन शूट सकता है सारी चीजों से लीगली उसके बाद वो पुलिस स्टेशन आये हैं और उन्होंने 376-377 का एलिगेशन किया है और उसमें यह स्टेशन एड़ हुए उसके बाद जो पूरी तरीके से जूटा है प्री प्लांट है अफ्टर थोट मैंने किया गया है लेकिन उनकी तोर से यह कहा जा रहा है कि बैंक स्टेटमेंट उन्होंने दिया है जो जो आदिल ने खर्च किया है बैंक स्टेटमेंट तो हमने भी पुलिस को बोला है कि हम भी आपको बैंक स्टेटमेंट देते हैं हमने अपना सारा बैंक स्टेटमेंट का डीटेल दिया हुआ है मेरा जो पर्सनल अकाउंट है वो भी दिया हुआ है जो हमारा बिजनेस अकाउंट है राकी के साथ में जो जो operate होता था, उसका भी detail दिया हुआ है, let the police investigate, the truth will come forward, और सबसे बड़ी बात ही है, कि जो business account था, आदिल और राकी का, वो joint account था, जिसमें जब कोई भी transaction होता था, OTP आता था, 6 digit का, जिसमें से 3 digit राकी जी के उस पर आता था, और 3 digit number जो है, आदिल के उस पर आता था, दोनों का मिला कि जब 6 digit का number एंटर होता था, तभी transaction कम्प्लीट होता था, तो ये fact अपने आप में ही sufficient ही बताने के लिए, कि मेरा client कितना निर्दोश है, इसमें, सारे 406 लगाया गया है, जिसका अगर कहें तो यह दोखा देना कहीं नहीं, criminal breach of trust, फिर साधी क्या हुई थी या, उस पे आधार पर आती अरूप लगा रही है, नहीं, वो 406 लो पैसे रुपए के लेंदेन के उस पर लगा रही है, उनकी शाधी ही है, वो तो admitted fact है, उनोंने मीडिया के सामने ही हमेशा हो किया कि उनका पती है, और इसलामी कृत लीवा चैलेंज करने वाले हैं और क्या उमीद है, आज की जमानत होगी या, अभी देखिए, अभी कोर्ट में अभी इनको प्रिड्यूस किया जाएगा, प्रस्टीकिशन की क्या दलीले होती है, सामने से, और हमारी जो भी है, जो फैक्स है, वो हम कोर्ट के सामने रखेंगे, ले पहली बात तो कार मेरे क्लाइंट की है, और वो क्लाइंट, मेरे क्लाइंट की कहने के हिसाब से, मेरे क्लाइंट की गाड़ी जो है, और चावी, वो राकी जी के घर पे पड़ी भी है, और पुलिस को उनको गाड़ी को रिकवर करने दीजे, सचा ही कुदी सामने आ जाएग और prosecution को कुछ नो कुछ तो चाहिए बोलने के लिए बट उसको substantiate कितना कर सकते है उसको प्रूव कितना कर सकते है वो ज़्यादा जरूरी है आप अदर गेड़ी जो भी हमको लेना था वो इसाब से लिया है और अभी उनको मेडिकल के लिए लिए उसके बाद पूरी तरीके से सब्सक्राइब है कि आदिल के घर वाले उने सपोर्ट नहीं कर रहा है उनके पेरेंट्स है उनकी फैमिली है पुरी तरीके से सपोर्ट कर रही है अगर ऐसा कुछ है भी तो यह एक नॉर्मल चीज है कि केस अगर चल रहा है उसमें इस नॉट बिंग कन्विक्टेड कोई भी रहाएगा जब तक उसका अपरात सिद्ध नहीं होता तब तक आप कैसे कह सकते हिस्टरी शीटर है ठीक